हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? ठीक है, अब हम कंटिन्यू करेंगे chapter data entry and keyboard skills के बारे में। देखिए, लास्ट क्लास में हमने सीखा था कि भाई टच टाइपिंग होती क्या है और कुछ कीज़ के बारे में हमने डिस्कस किया था। ठीक है, जैसे कि अल्फ़ान्यूमेरिक कीज़ है, पंक्चुएशन कीज़ है, उनके बारे में हमने डिस्कस किया था। आज हम आगे कंटिन्यू करेंगे टाइप ऑफ कीज़, यानी कि जो थर्ड है आपकी, देखिए ऑल्ट की। ऑल्ट की जो है आपकी अल्टरनेट कीज़ होती हैं। वैसे तो कीबोर्ड के ऊपर दो कीज़ होती है, एक लेफ्ट साइड में होती है, एक आपकी राइट साइड में होती है। ठीक है, इन कीज़ कभी भी ये की जो है यानी कि अकेली यूज़ नहीं होती है। It is used combination with other keys also, यानी कि इनका यूज़ जो है किसी दूसरी कीज़ के कम्बिनेशन के साथ ही होता है, अकेली ये कभी भी यूज़ नहीं होती है। ठीक है, जैसे कि वो तो प्रोग्राम के ऊपर डिपेंड करता है आप कौन सा प्रोग्राम आप जो है यानी कि ओपन किया हुआ है अपने कंप्यूटर में। ठीक है, तो डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम में डिफरेंट डिफरेंट ऑल्ट की और उनके साथ कॉम्बिनेशन या कंजक्शन विद अदर कीज़ का अलग अलग मैटर होता है। ठीक है, then you can use according to that program. Now fourth one is your arrow keys. देखिए एरो कीज़ जो होती हैं आपकी फोर होती हैं बेसिकली। आपने कीबोर्ड पे देखा होगा जो एंटर की होती है ठीक उससे जस्ट नीचे होती है। ये आप एक आपकी होती है left, then right, then up and down. ठीक है, left right up and down four arrow keys होती हैं। ये भी आपको जैसे कि आप कोई भी टाइपिंग करते हैं चाहे वर्ड के अंदर चाहे नोटपैड के अंदर, ठीक है, तो इनका जो यूज़ होता है कर्सर को मूव कराने के लिए अप एंड डाउन, ठीक है ना, अप अप जाना है, लेफ्ट जाना है, राइट जाना है, तो अब इन कीज़ का हम यूज़ करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट की है आपकी शिफ्ट की। शिफ्ट की भी आपकी दो होती है कीबोर्ड पे, इसका भी जो यूज़ होता है कंजंक्शन विद अदर कीज़। ठीक है ना, ये ये भी कभी भी अकेली यूज़ नहीं होती है ये वाली की। ठीक है, ये भी दो होती है आपकी कीबोर्ड के ऊपर, एक लेफ्ट में होती है देन एक राइट में होती है। इनका भी जैसे कि मान लीजिए आप कोई भी लेटर कैपिटल करना चाहते हैं, एग्जांपल दे देता हूँ मैं आपको। ठीक है, जैसे कि मान लीजिए आपको ए अल्फ़ाबेट कैपिटल करना है विदाउट प्रेसिंग कैप्स लॉक की, ठीक है, बगैर कैप्स लॉक की अगर आप मान लीजिए आप कैपिटल लेटर में आप टाइप करना चाहते हैं, then you can use shift key. ठीक है, keep keep shift keep keep it press and then alternate keys, then you can make the letter capital. ठीक है, तो आप जो है कैपिटल लेटर आप बना सकते हैं शिफ्ट की का साथ, शिफ्ट की के साथ। चाहे कोई भी अल्फ़ाबेट, मान लीजिए ए आपको टाइप करना है, बी आपको टाइप करना है, then it will it will make capital. ठीक है ना। नाउ नेक्स्ट है आपकी बैक स्पेस की। जो आपकी बैक स्पेस की होती है वो आप सभी को पता है। अगर मान लीजिए आपको भी कोई करेक्टर आपको डिलीट करना है, ठीक है ना, left of the cursor, then you go with back space key. ठीक है, जो आपकी अब यानी कि आपकी कोई भी गलत टाइपिंग हो जाती है, कोई वर्ड गलत, कोई लेटर गलत हो गया, कोई वर्ड गलत हो गया है, then you can erase with the help of back space key. ठीक है, उसके बाद है आपकी कंट्रोल की। कंट्रोल की जो है आपकी, ये भी किसी के साथ कॉम्बिनेशन के साथ यूज़ होती है, ये भी कभी अकेली यूज़ नहीं होती है, जैसे कि कंट्रोल होम, ठीक है, कंट्रोल डेल, ठीक है ना, कॉम्बिनेशन के साथ आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ये भी प्रोग्राम के ऊपर डिपेंड करता है आप किस टाइप का प्रोग्राम आप यूज़ करते हो, अलग-अलग उनमें शॉर्टकट कीज़ के लिए आप यूज़ करते हैं, ठीक है। टाइपिंग में भी बहुत हम यूज़ करते हैं, ठीक है। कंट्रोल की ये ध्यान रखना है, जैसे शिफ्ट है आपकी कंट्रोल की है या ऑल्ट की है, हमेशा ऑलवेज जो है दूसरी की के कॉम्बिनेशन के साथ ही यूज़ होती है जब आप टाइपिंग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी डिलीट की। देखिए डिलीट की भी to erase the character from the right of the cursor, यानी कि जो आपकी डिलीट की होती है वो कर्सर के राइट से इरेज करती है, और जो आपकी बैक स्पेस की होती है वो आपकी कर्सर से लेफ्ट से इरेज की है, यानी कर्सर के लेफ्ट से, जो आपका लेफ्ट होगा वो कर्सर का भी लेफ्ट होगा, जो आपका राइट है वो कर्सर का भी राइट होगा, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है ना। ये नहीं कि कर्सर का लेफ्ट कोई और होगा या कर्सर का राइट कोई और होगा, ठीक है। जैसे आपके राइट और लेफ्ट हैंड है उसी तरह से कर्सर का भी लेफ्ट होगा वो कर्सर का भी राइट होगा, बस इन दोनों में ये डिफरेंस है स्पेस बार की, सॉरी स्पेस बैक स्पेस की में और डिलीट की में। बैक स्पेस की लेफ्ट से इरेज करती है और डिलीट की राइट साइड से, राइट ऑफ द कर्सर से इरेज करती है। कोई भी लेटर अगर आपको लेटर है, कोई वर्ड है, कोई सेंटेंस वो डिलीट करना है, then you go with this keys, ठीक है। नेक्स्ट है एंटर कीज। एंटर की का दूसरा नाम है, भी है, एंटर की को हम रिटर्न की भी कहते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने कोई भी लाइन टाइप की है, if you want to move to the next line then you go with enter key, ठीक है। एंटर की को आप रिटर्न की भी कहते हैं। कई कीबोर्ड के ऊपर आपको रिटर्न लिखा हुआ मिलता है, लेकिन बेसिकली ज़्यादातर आपका एंटर की ही लिखा हुआ मिलता है, ठीक है। तो वह ध्यान रखना है to move to the next line जब आप, अ, या एंड ऑफ द पैराग्राफ, ठीक है ना, जैसे फुल स्टॉप करने के बाद, यानी कि जो भी आप टाइप करेंगे, जैसे एंटर की प्रेस करेंगे तो नेक्स्ट पैराग्राफ भी आपका स्टार्ट हो जाता है। बेसिक से आपने एक लाइन टाइप की हो, जैसे आपने एंटर की प्रेस की देन नेक्स्ट पैराग्राफ आपका स्टार्ट हो जाता है। ये टाइपिंग में होता है, ठीक है, ध्यान रखना एंटर का। उसके बाद एस्केप की, किसी प्रोग्राम को आपको कैंसिल करना है, ठीक है ना, कोई डायलॉग बॉक्स ओपन है देन, या आप सपोज अब तो हम यहाँ तो टाइपिंग की बात कर रहे हैं, यानी कि एस्केप की का यूज है टू कैंसिल द कैरेक्टर. मान लीजिए आप जब आप टाइप करो, सपोज कीजिए मैंने वेलकम लिखा, मैंने अभी आगे कुछ स्पेस बार कुछ की नहीं प्रेस, जैसे वेलकम लिखा मैं, देन आप एस्केप की प्रेस कर देंगे तो वहाँ से क्या हो जाएगा, उसको वो टाइप नहीं करेगा, यानी कि कैंसिल हो जाएगा। टू कैंसिल द टेक्स्ट, तो अब हम एस्केप की का हम यूज़ करेंगे, ठीक है। वैसे तो प्रोग्राम में भी यूज़ होता है, कोई डायलॉग बॉक्स ओपन है, कोई आपको प्रोग्राम कैंसिल करना है, then you go with escape key, ठीक है। उसके बाद आपकी आती है फंक्शन कीज। देखिए आपने कीबोर्ड पे देखा होगा जो आपकी रो होती है कि F1 से लेके F12 तक, इनका भी अलग-अलग फंक्शन कीज होती हैं, ठीक है। F1 to F12, F1, F2, F3 up to F12 तक होती है। इनका भी F1 for help के लिए यूज़ करते हैं। ये भी अलग-अलग प्रोग्राम जो होते हैं, अलग-अलग सॉफ्टवेयर होते हैं, उनमें अलग-अलग पर्पजेज के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे F1 for help, F, F5 for refresh और F12 for to open dialog box, ठीक है ना। तो ध्यान रखना है आपको, ये अलग-अलग जो है, अलग-अलग सॉफ्टवेयर्स के अंदर अलग-अलग पर्पजेज के लिए यूज़ की जाएंगी, ठीक है।
तो आपकी ये फ़ंक्शन कीज़ होती है, एफ़ इसलिए लिखा होता है क्योंकि फ़ंक्शन कीज़ है, ठीक है। उसके बाद ये तो थी कुछ कीज़ के बारे में जो हमने कुछ टाइप्स ऑफ़ कीज़ देखी हैं। Then उसके बाद है आपका numeric keypad. देखिए numeric keypad आपने देखा होगा कि आपका जो जस्ट आपके कीबोर्ड के राइट साइड में होता है, जो आपकी ज़ीरो से लेके नाइन तक काउंटिंग होती है, ठीक है। ये ज़्यादातर तब हम यूज़ करते हैं जब आपको न्यूमेरिक डाटा एंटर करना होता है किसी भी सॉफ्टवेयर के अंदर, या आ, कोई भी आपको न्यूमेरिकल किसी के फ़ोन नंबर लिखने हैं। मान लीजिए आपके पास बहुत सारे फ़ोन नंबर है किसी भी स्टूडेंट के हैं या कोई आप कंपनी में एम्प्लॉय हैं, उनके एंटर करने हैं। एक तो आप जो आपकी फंक्शन की से साथ में जो होती है आपकी रो होती है उसमें भी न्यूमेरिक कीज़ होती हैं वैसे तो, लेकिन जो आपके जो राइट साइड में होता है कीबोर्ड के वो numeric keypad हम उसको बोलते हैं, क्योंकि स्पेसिफिकली न्यूमेरिक डाटा को एंटर करने के लिए यूज़ हम इसको करते हैं, ठीक है। उसमें क्या क्या कौन कौन से उसमें जो कीज़ होती हैं, ज़ीरो से लेके नाइन तक होती हैं, उसमें डिजिट्स होती हैं, प्लस माइनस डिवाइड और ये फुल स्टॉप का पीरियड साइन होता है, ठीक है। और उसके बाद नम लॉक, एक नम लॉक की की भी होती है। अगर आपने नम लॉक की अगर आपकी ऑन है then you can type with the help of numeric keypad. Numeric keypad के हेल्प से हम टाइप कर सकते हैं। और उसमें एक page up and page down में अगर आपको जाना है विदाउट यूजिंग माउस, जैसे हम स्क्रॉल करते हैं अप एंड डाउन जाते हैं किसी पेज के ऊपर, ठीक है, तो page up and page down का हम यूज़ कर सकते हैं पेज के ऊपर और नीचे जाने के लिए, ठीक है। और एंटर की भी होती है, वो जैसे हमने वहाँ पर एंटर की की बात की है, नेक्स्ट लाइन में मूव करने के लिए, नेक्स्ट सेल में मूव करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। जो आपका numeric keypad होता है, ठीक है, कुछ लैपटॉप्स में आपको अवेलेबल होता है और कुछ लैपटॉप्स में नहीं होता है। तो आप कोशिश करें कि जब भी आप लैपटॉप परचेज़ करते हैं तो उसके अंदर numeric keypad भी होना चाहिए। कई लैपटॉप में नहीं होता है, तो इस चीज़ का आपका ध्यान रखें, क्योंकि जब आप खरीदते हो तो इन चीज़ों का ध्यान नहीं रखते हो, ठीक है। तो numeric keypad कईयों में मिसिंग होता है, तो ध्यान रखें। तो जो आपका लैपटॉप खरीदते हैं तो आपका numeric keypad वाला ही खरीदें, ठीक है। इससे आपको क्या होगा कि जब आप डाटा एंटर करते हो, न्यूमेरिक डाटा एंटर करते हो, कोई कैलकुलेशन परफॉर्म करते हो किसी भी सॉफ्टवेयर के अंदर, ठीक है, then you can do fastly with the help of numeric keypad, ठीक है। उसके बाद अब मेन बात करेंगे अब होम कीज़ की। देखिए होम कीज़ की जब हम अपनी फिंगर प्लेस करेंगे, ठीक है, फिंगर प्लेस करते हैं, जैसे कि आपकी फिंगर्स यूज़ होती है फाइव फिंगर्स और सॉरी टेन फिंगर्स दोनों हैंड्स की, ठीक है, एक लेफ्ट हैंड की और राइट हैंड की, ठीक है। आपको जो प्लेस करेंगे, यानी कि आपकी प्लेसिंग पोजीशन कौन सी होनी चाहिए, कहाँ पर आपको फिंगर प्लेस करनी है, ठीक है। जैसे कि मैं बात करता हूँ ए एस डी एफ, ये आपकी लिटिल, इसको हम लिटिल फिंगर बोलते हैं, इसको हम रिंग फिंगर कहते हैं, ये आपकी मिडल फिंगर होती है और इसको हम बोलते हैं इंडेक्स फिंगर, और इसके बारे में तो सभी को पता है, इसको थंब कहते हैं, ठीक है। इनकी भी प्लेसिंग पोजीशन होती है, जैसे कि ए एस डी एफ, ठीक है, ये आपकी ऐसे फिंगर प्लेस होती है जब आप टाइपिंग स्टार्ट करना शुरू करते हैं, क्योंकि आपकी होम पोजीशन पे ही आपकी फिंगर प्लेस होनी चाहिए, नहीं तो आपकी क्या होगी, आपकी टाइपिंग जो है गलत होगी, ठीक है। और दूसरा है आपका जे के एल सेमी कॉलन, फिर जे, जे वैसे तो इधर होता है वैसे, लेकिन इसका जो समझाने का, जैसे कि सेमी कॉलन, इसको हम सेमी कॉलन कहेंगे, डॉट और ये देन कॉमा है, इसको सेमी कॉलन कहते हैं हम, ठीक है। देन एल के जे, ये राइट फिंगर हम इस इन कीज के ऊपर रखेंगे, ठीक है। तो ये क्या क्या कहलाएँगी आपकी home row कहलाएगी, ठीक है। क्लियर है सभी को, ठीक है। तो राइट हैंड के लिए, लेफ्ट हैंड के लिए तो ए एस डी एफ ये वाली फिंगर यूज करेंगे, और जो आपका थंब होगा, यानी कि जो आपके दोनों हैंड्स के थंब हो गए वो आपके स्पेस बार की के ऊपर होंगे, ठीक है ना, स्पेस देने के लिए दोनों थंब उसी के ऊपर प्लेस होंगे, ठीक है। वो आप जैसे जैसे टाइपिंग करते चले जाएंगे, आपका कौन सा ज़्यादा थंब जो है यूज़ होता है स्पेस, वैसे तो दोनों प्लेस करते हैं, किसी को भी आप प्रेस कर सकते हैं स्पेस देने के लिए, ठीक है। तो A S D F for left hand and J K L semi colon for right hand के लिए, ठीक है। ये ऐसी फिंगर आपको प्लेस करनी है, ठीक है। उसके बाद हम करेंगे गाइड, guide keys. देखिए guide keys जो होती हैं आपकी एफ और जे होती है, जो एफ एंड जे की होती है जो कीबोर्ड के ऊपर होती है उसको हम guide key कहते हैं for left hand and right hand, यानी कि एफ जो होगा वो आपका लेफ्ट के लिए होगा और जे होगा वो आपका राइट के लिए होता है। ये guide keys हम कहते हैं, ठीक है। तो ओके स्टूडेंट्स, आज के लिए हम इतना ही करेंगे। Okay, bye and take care, ठीक है।